मायान गरी मुंबई में बहुत कम ऐसे अभिनेता हैं जो बिल्कुल साधालाई पस्टाइल जीते हैं दुनिया भर में कई ऐसी मिसालें आपको मिल जाएंगी जब गरीबों की मदद के लिए अर्बत्ती तक आगे आए हैं लेकिन बलिवूड इंडिस्ट्री में एक ऐसा मशूर अभिनेता भी है जो करोडों की संपत्ती दान कर चुका है और बेहज साधा जीवन जीता है इस सेक्टर ने अपनी पूरी संपत्ती सामाजे कारियों में लगा दी है लाइम लाइट से दूर रहने की वज़े से कोई इनका महिमा मंदन नहीं करता चलिए आपको बताते हैं उस मशूर अभिनेता के बारे में ये और कोई नहीं बलकी क्रांतवीर और तिरंगा और अब तक छपन जैसी फिल्मों में अपने दमादार अभिनेता लोहा मनवा चुके अभिनेता नाना पाटेकर है वैसे तो नाना पाटेकर किसी परिचे के मोहताज नहीं है लेकिन उनके द्वारा किये गए सामाजे कारियों के बारे में बहुती कम लोग जानते है नाना पाटेकर ने लातूर में पड़े अकाल और उसके कारण आत्महत्या करने वाले किसानों के दुख दर्ब को ध्यान में रखते हुए एक फाउंडेशन बनाया है जिसके जरियें वो दरूर तमन किसानों की मदद करते हैं सूखे की समस्या के कारण जिन किसानों की फसल खराब हो गई और जिस किसान ने आत्महत्या की उन किसान के घर गर जाकर नाना पाटेकर 15,000 रूपए की आर्थिक मदद की जिसमें लगभग 162 किसानों के परिवार शामिल थे नाना पाटेकर ने अपनी सारी समपत्ती को ऐसे ही सामाजी कारियों के लिए हिदान में दे दिया वर्तमान में नाना के पास सिर्फ एक बीच के का मकान है जिसमें नाना अपनी बूधी माँ और परिवार के साथ रहते है